नमस्कार, मैं हूं अर्जिता और स्वागत है आपका India Public Khabar के स्पेशल बुलेटिन में, जिसमें हम आपको रूबरू कराते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से विस्तार से। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। पीएम नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में आयोजित Saansad Khel Mahakumbh 2022-23 का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया। इस मौके पर राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहे। पीएम ने इस दौरान जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि बस्ती महर्षि वशिष्ठ की पावन धरती है, श्रम और साधना, तप और त्याग की धरती है। एक खिलाड़ी के लिए उसका खेल भी एक साधना और तपस्या है जिसमें वो अपने आप को तपाता है। सफल खिलाड़ी का फोकस भी सटीक होता है, तब जाकर वो एक के बाद एक नए पड़ाव पर विजय और सिद्धि हासिल करता है। पीएम ने आगे कहा कि इस तरह के खेल महाकुंभ का आयोजन कर नई पीढ़ी के भविष्य निर्माण का काम हो रहा है, खिलाड़ियों को नई उड़ान का अवसर मिल रहा है। उधर संयुक्त राष्ट्र महासभा की एक अनौपचारिक बैठक को संबोधित करते हुए भारत की स्थायी प्रतिनिधि Ruchira Kamboj ने कहा कि PM Modi का विजन एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य के आह्वान को मजबूत करेगा। भारत दुनिया के एक परिवार के उद्देश्य पर जोर देता है। भारत हमेशा से परामर्शात्मक, परिमाण उन्मुख देश रहा है। हाल ही में भारत शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा केंद्र के रूप में भी उभरा है। उन्होंने आगे कहा कि भारत संयुक्त राष्ट्र के सभी भागीदारों के साथ मिलकर काम करने के लिए उत्सुक है।
To say that we are perhaps witnessing the most difficult phase since the Second World War is not an exaggeration, but a reality. The road ahead is therefore difficult and challenging. As you have rightly pointed out, as members of the United Nations, we have an onerous responsibility. We need to work collectively in a collaborative manner to find sustainable solutions to the development challenges.
G20 की हेल्थ वर्किंग ग्रुप की बैठक बुधवार को केरल के तिरुवनंतपुरम में आयोजित हुई। इस बैठक में भारत की स्वास्थ्य राज्य मंत्री Bharati Pravin Pawar ने कहा कि स्वास्थ्य G20 एजेंडे का अभिन्न अंग है। उन्होंने कहा कि भारत की अध्यक्षता में पूर्व में हेल्थ वर्किंग ग्रुप की बैठकों में जो प्रस्ताव पेश किए गए उन्हें पूरा करने पर फोकस रहेगा। बता दें कि भारत की अध्यक्षता में G20 के हेल्थ वर्किंग ग्रुप की चार बैठकें और एक बैठक स्वास्थ्य मंत्री स्तर की होगी। ये बैठकें तिरुवनंतपुरम, गोवा, हैदराबाद, गांधीनगर में आयोजित की जाएंगी। इन हेल्थ वर्किंग ग्रुप की बैठकों में मेडिकल वैल्यू, ट्रैवल और डिजिटल हेल्थ पर फोकस किया जाएगा।
Despite facing the challenges posed by once in a century crisis, G20 countries have consistently worked towards promoting coordinated efforts among its members to ensure the achievement of good and equitable health for all.
Health became an integral part of the G20 agenda with the establishment of Health Working Group.
इसी बीच राहुल गांधी की अगुवाई में कन्याकुमारी से शुरू हुई कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra हिमाचल प्रदेश पहुंच गई है। अपनी कई महीनों की यात्रा के दौरान राहुल सत्तारूढ़ BJP पर जमकर निशाना साधते दिखे। इसी कड़ी में एक बार उन्होंने फिर से BJP को आड़े हाथों लिया और केंद्र सरकार पर गंभीर आरोप लगाए। हिमाचल के घाटोटा में जनसभा को संबोधित करते हुए राहुल ने कहा कि यात्रा से पहले हमने संसद में जनता की आवाज को बुलंद करने की कोशिश की, लेकिन BJP वालों ने संसद में मुद्दे को उठाने नहीं दिया। वो हमें वहां मुद्दे नहीं उठाने देते, यहां तक कि अपनी बात भी नहीं रखने देते। देश की अन्य संस्थाओं के माध्यम से भी वैसा नहीं कर सकता। राहुल ने आरोप लगाया कि न्यायपालिका हो या फिर मीडिया, दोनों ही केंद्र सरकार और आरएसएस के दबाव में काम कर रही हैं।
यात्रा से पहले हमने पार्लियामेंट में मुद्दे उठाने की कोशिश की, पार्लियामेंट में हमें मुद्दे नहीं उठाने देते। हिंदुस्तान के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो जुडिशरी हो, प्रेस हो, उनके माध्यम से भी हम अपनी बात नहीं उठा सकते हैं, क्योंकि सारे के सारों पर BJP का, आरएसएस का दबाव है। इसीलिए हमने ये यात्रा कन्याकुमारी से शुरू की।
इसी बीच मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal स्थित सीएम हाउस पर मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan द्वारा मंत्रियों की बैठक ली जा रही है। इस बैठक में Vikas Yatra को लेकर रोड मैप तैयार किया जा रहा है। बैठक में प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, भूपेंद्र सिंह, तुलसी सिलावट सहित कई मंत्री मौजूद हैं। इस बैठक में मंत्रीगणों के दौरे की योजना को लेकर जिला कलेक्टर और जिला प्रशासन से चर्चा कर रोड मैप तैयार कर Vikas Yatra की तैयारी शुरू की जाएगी। इसमें हितग्राहियों को लाभ, हितग्राहियों से चर्चा और संवाद शामिल है। साथ ही जिला मुख्यालय के अलावा ब्लॉक में भी मंत्रियों के दौरे होंगे। इसकी ठीक योजना बने ताकि योजनाओं का लाभ व्यवस्थित रूप से मिल सके और दौरे के दौरान विकास के लक्ष्यों का उद्देश्य पूरा हो। वहीं तेलंगाना में सत्तारूढ़ भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस ने Khammam में एक जनसभा का आयोजन किया। इस जनसभा में मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की उपस्थिति में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, पंजाब के सीएम भगवंत मान, केरल के सीएम पिनाराई विजयन, समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव और सीपीआई महासचिव डी राजा शामिल हुए। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान और समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने बुधवार को Khammam शहर में होने वाली बैठक से पहले यदाद्री में स्थित भगवान लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी के मंदिर जाकर पूजा की। राव सरकार ने इस मंदिर का बड़े पैमाने पर जीर्णोद्धार किया है। वहीं केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन और भाकपा महासचिव डी राजा भी यदाद्री पहुंचे हैं। हालांकि पार्टी सूत्रों के मुताबिक वो दर्शन के लिए मंदिर नहीं गए। राव के साथ केजरीवाल, मान और यादव ने मंदिर में पूजा अर्चना की।
Bihar के पूर्व कृषि मंत्री RJD विधायक Sudhakar Singh लगातार Nitish Kumar पर हमलावर हैं। गौरतलब है कि पूर्व कृषि मंत्री और RJD विधायक Sudhakar Singh ने कहा कि Nitish Kumar किसानों को लेकर सिर्फ झूठ बोल रहे हैं, ऐसी सरकार को ठीक करने की जरूरत है। अगर Bihar के किसान साथ दे तो किसान पंजाब और हरियाणा की तरह आंदोलन करे तो Bihar की सरकार को ठेकुआ की तरह सीधा कर देंगे। वहीं Sudhakar Singh ने कहा कि Bihar जैसी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति कहीं नहीं है। यहाँ हर घर में शराब की होम डिलीवरी हो सकती है, लेकिन खाद बीज की होम डिलीवरी नहीं हो सकती। Bihar के किसान खाद और बीज के लिए मर रहे हैं और सरकार के मुखिया गुणगान करने में लगे हैं। बता दें कि सिंह Khagaria में किसानों की सभा को संबोधित करने पहुंचे थे। फिलहाल RJD ने सिंह को कारण बताओ नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। दिल्ली में BJP विधायकों ने बुधवार को विधानसभा के बाहर यमुना में बढ़ते प्रदूषण को लेकर प्रदर्शन किया। BJP विधायक नदी का दूषित पानी बोतल में लेकर सदन पहुंचे थे। वहीं सदन में विपक्ष के नेता रामवीर सिंह बिधूड़ी ने कहा कि केंद्र ने यमुना की सफाई के लिए आप सरकार को 2500 करोड़ आवंटित किए, ये पैसा कहां गया? वहीं BJP सदस्यों ने यमुना की सफाई पर चर्चा कराने की मांग की थी। दूसरी तरफ जोशीमठ में होटल माउंट व्यू और मलारी इनको डिसमेंटल करने का काम जारी है। वहीं आज लोक निर्माण विभाग के गेस्ट हाउस को भी ध्वस्त किया जाएगा। विभिन्न संस्थाओं के वैज्ञानिकों द्वारा आपदा प्रभावित क्षेत्र का दौरा किया जा रहा है। बता दें कि सड़क से लेकर मोहल्लों के आम रास्तों और खेतों में लगाई जा रही मशीनें जमीन के भीतर की हलचल का वैज्ञानिकों की टीमें पता लगा रही हैं। वहीं जोशीमठ में भूधसाव नहीं रुक रहा है। अब तक शहर के आठ सौ उनचास भवनों में दरारें आ चुकी है। वहीं होटल माउंट व्यू और मलारी, इनके बाद अब दो अन्य कॉमेट और स्नो क्रेस्ट होटलों में भी दरारें आई हैं। वहीं होटल आपस में मिलने लगे हैं। वहीं तहसील भवनों के ऊपरी और निचले हिस्से में भी भूधसाव हो रहा है। दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत के ज्यादातर इलाकों में इन दिनों कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। राष्ट्रीय राजधानी में मंगलवार को शीतलहर जारी रहने के साथ ही न्यूनतम तापमान 2.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जबकि दिल्ली में सोमवार को न्यूनतम तापमान 1.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जो 1 जनवरी 2021 के बाद से इस महीने दर्ज किया गया अब तक का सबसे कम तापमान था। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने मंगलवार को अपने पूर्वानुमान में कहा कि दिल्ली सहित उत्तर पश्चिम भारत में अगले हफ्ते हल्की से मध्यम बारिश और 50 किलोमीटर प्रति घंटे तक की रफ्तार वाली हवाओं के साथ ओलावृष्टि हो सकती है। इसी के साथ इस स्पेशल बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की खबरें अभी बाकी है, इसलिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।